जो लोग MBA के लिए प्लान कर रहे हैं, तो उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ है, और थोड़ा सब मेरा भी 15 साल का जो एक्सपीरियंस है उसको आपके साथ में शेयर करने वान हूँ, अभी at present I am working as a guest faculty in different colleges, MBA पढ़ा रहा हूँ और 15 साल से पढ़ा रहा हूँ, तो बहुत placement को लेके बच्चों को आती है, college admission ले लेता है, दो साल में MBA भी complete हो जाता है, but finally जो सबसे बड़ी problem आती है बच्चों को आता है placement को लेके, उस ही के उपर मेरा focus है और वही चीज़ मेरे को discuss करने ही, उससे पहले थोड़ा से मेरा profile दिखा देता हूँ मैं आप लोग को, तो आ free books मिल जाएंगे, तो सारी की सारी books हर state का book मिलेगा आपको, आइधर सारा राहिस्तान, UP, MP, बिहार सबका books मिलेगा, साथ की साथ आप लोग को MBA के videos मिल जाएंगे, accounts के, finance के, सारे subject के videos है, YouTube के link है वो आपको मिल जाएंगे, उसके लावा मैं हर साल IMM दबाज जाता हूँ, ब बहुत कुछ सेखते हैं वाँ पर, उसके अलावा गुआ, बिडला सिटी वाटर पार्क के टू जाते रहते हैं, so this is a PDF, YouTube के link है, सब लेके बले, IMM अब्दबाद हो गया, गुआ हो गया, यह बिडला सिटी वाटर पार्क हो गया, आप लोग का, यह MB के videos है, अगर मान लोग कोई non-commerce student है, accounts पढ़ना चाहता है, उसके basic पढ़ना चाहता है, उसके basic पढ़ना चाहता है, so click करेगा, YouTube पे लेके जाएगा, YouTube पे सारे के सारे accounts की, accounts basic, 1, 2, 3, 4, सारी classes को जाएगी, playlist है, तो यहां से यह cover कर सकता है, math, stats, यह सब मिल जाएगा, books मिल जाएगी, सब मिल इसे आप लोग का international financial management का book है, 2020, यह book लेका था 2010 में, तो 7-8 साल से books भी लिख रहा हूं है, यह QT का book है, cost accounting का book है, यह सारी books आपको market में अवलेबल हो जाएगी, चलो यह सब तो ठीक है, बट अपना main objective था MBA, MBA में placement को लेके main objective था, देखें, those who are planning for cat, और वो IMS का plan कर रहे है, उसके अलावा वो top 20 schools का plan कर रहे है, तो better है कि वो उस side में ही जाएं, इसको concentrate नहीं करें, but those who are middle class family, और कुछ ऐसे 80% students होते हैं, जो cat का planning तो करते हैं, success नहीं होते, IMS नहीं मिलता, top 20 schools नहीं मिलते, तो यह video उनके लिए, मतलब मैं बार बार यह कहने की कोशिश कर रहा हूं, middle class family, those, जिनका mind इतना work नहीं कर रहा है, और IMS तक नहीं पहुच पाते हैं, तो उनके लिए video बनाया है, अधिके नॉर्मली MBA colleges का जो fee structure है, वो around 2 lakh to 1,50,000 to 2 lakh, यह MBA college का fee structure है, MBA के colleges बोल रहा हूं, मैं PGD 1 में बोल रहा हूं, पीजडी में is nothing but the diploma, post graduate diploma in management, वो college बोलेगा यह best है, MBA मत करो आप, क्योंकि MBA में 2 lakh रुपे लेंगे, तो वहीं PGD में जाते जाते 6 lakh रुपे लेंगे वो आपसे, 5-6 lakh, क्यों? महेंगा product बेचेंगे तो ज्यादा income होगी, आप समझने में क्या बढ़ों, advanced curriculum ऐसा बोलेंगे, ब profit ज्यादा होगा, तो आप लोग दिमाग मत लगाना, college कितना भी बोले, degree चाहिए, डिपलोमा नहीं चाहिए, और degree मिलेगा आपको MBA से, अब देखें, आजकल कुछ college, सारे तो नहीं बोलूँगा, बढ़ कुछ college ने कुछ concept follow करना शुरू कर दिया, अगर आप fresher है, MBA complete हो ग होगी ना, तो average placement होगा, उसका 10,000, 12,000 per minute, अरे इतना placement तो B-Comp पे मिल जाता है, इतना placement तो B-B-A पे मिल जाता है, तो फिर मतलब क्या निकला MBA कर लेका, इसलिए कुछ college ने concept को follow किया है, और वो concept क्या है, इसको ध्याद से दिखना, आपका 100% placement होगा, कुछ बच्चे बोलत one month तक आपके उपर बहुत seriously work किया जाएगा, आपका personality development पे काम किया जाएगा, English communication पे आपका काम किया जाएगा, advanced Excel आपको सिखाय जाएगा, digital marketing आपको सिखाय जाएगा, एक महीने तक वो आपको छोड़ते नहीं, आठा 10-10 घंटे, 12-12 घंटे बठा के रखेंगे आपको, औ नहीं नहीं आपको इस तरीके से बना देंगे, कि now you are ready for a corporate world, आप एक company में जाके job करने के लिए तयार है, अब वो क्या करेंगे, classes का timing रखेंगे सुबह, morning, 7-10, 7-10 तो उनको class होगा, class तो ले नहीं पड़ेगा आप, और 11 o clock आप office जाएगे, और 11 से लेके 6 p.m तक आप office मे रहे, it means आपका placement on the spot हो चुक है, जिस दिन आपने MBA में admission लिया था ना, same day मान लो, within one month को आपका पता है, students कहते हैं, sir, एक मैनी की क्या जोरत है, आज ही हमको placement, अरे भई, आप fresher हो, आपको prepare तो करें उसके लिए, जब आप prepare हो जाओगे corporate world के लिए, तभी तो आपको बेजे बीच में मान लो, यह आप लोग को मिलेगा, on an average अगर 10,000 रुपे भी मिलते हैं आपको, और दो साल में आपने 20 months job किया, यह internship किया, तो 20 to 10,000 पी अगर मैं करता हो ना, तो total बनता है 2 lakh, तो करीब-करीब आपका पूरा MBA का fees आप खुद निकालेंगे, आपको parents से लेने की ज हो, तो अब एक बात बताएं, अगर आपने 2 साल, मैं छूटा सा एक्जामपल लेता हो, you are working in EU finance, अब EU finance के अंदर, last 2 years से work करें, work करें वादा internship करें, आप 10,000 पे start हुए थे, तो 2 साल के अंदर, अब 15 से 20,000 पे अब जब 20,000 पे पहुच गए हैं, MBA complete degree आपके हाथ में, अब अगर आपके campus में ICA से bank आती है, तो जो आपके friends से blank बैठेंगे, उनको पता ही नहीं क्या है, क्या है banking sector, पर आपको तो बहुत जबर्जस knowledge है, तो अगर आपको ये knowledge है, तो ये मान के चलो, आप यहीं बोलेंगे, मैंने EU finance में ये किया, वो क्या, दो साल काम किया आपने, व वो लेगा, ठीक है, कितना मिल रहा था, 20, वो लेगा, ठीक है, आज आओ, 30,000 बे आदे, you got the point, this is the concept, जो मैं आपको समझानी कोशिश कर रहा हूँ, अगर आप starting से job कर रहें, internship कर रहें, तो आपको placement में प्रॉब्लम नहीं आती है, और package बहुत अच्छा मिल जाते है, अब यह बाते मैं कर रहा हूँ, minimum package बोल रहा हूँ, 3.5, बच्चे का caliber है, वो 4,000,000 भी लेके जाता है, पास लाग भी लेके जाता है, उसके अलावा, यह तो एक concept हो गया, जो normal concept में बता रहा हूँ, कुछ colleges इसके अंदर एक concept लेक है, जिसको बोलते है MBA, और साथ में लगा दिय चले ही, मैं सारा का सारा जो concept बता रहा हूँ, operations का बता रहा हूँ, आप लोग का जो MBA का curriculum है, वो तो पूरा होगा, उसके अलावा, 200 hours का proper एक course है, यह मान के जो 50,000 प्लस आप पे कर रहे हो, वो इसी course का पे कर रहे हो, यहाँ पर आप लोग को पूरा का पूरा investment banker बना जाए those who are planning for finance, अगर MBA में finance ले रहे हो आप, तो उनके लिए सबसे बढ़िया प्रोग्राम है, अगर वो करना चाहें तो बाकी तो यह आपका MBA भी complete हो गया, और यह आपका job भी लग गया, सब कुछ ठीक है, पर अगर आपको चाहिए कि मेरे को stability चीए, बहुत comfortable job चीए, मेरे को operations का job चीए, sales का job नहीं किया, आप समझ रहे हो, तो यहाँ पर चलते हैं, यह पूरा का पूरा investment banking का concept है, इसके अंदर जो curriculum है, 200 hours का curriculum है, इसका level 1, level 2, level 3 हैसा मिलेगा आपको, एक बाइब लेवल 1 में देखते देखो, क्या-क्या topics है, introduction of investment banking and financial system, introduction to cash security, introduction to fixed income securities, introduction to foreign exchange market, derivative market, derivative swap, introduction to money market soft skilletry, तो यहाँ पर क्या होने वाले, यहाँ पर आपके 3 levels है, level 1, then level 2, और फिर आपको मिलेगा level 3, अभी तीनों level क्या बताते हैं, यह आपको पूरा का पूरा investment banker में convert कर देखो, और करीब करीब the companies, भूचार लिंक पे तो financial companies, जो finance से relate करती है, जो companies में finance का work होता है, उन companies में placement होता है, और इनका जो placement start होता है, वो होता है 5 lakh से, minimum placement इनका 4.5 से लेके, और आगे तक 5 लाग मान के चलो, average 5 लाग से, इनका placement 10 लाग तो आप समझने में क्या बूरा हूँ, आप मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ, यह सारी की सारी जो companies हैं, इनके अंदर ही लोग place करते है कॉलिज का ही एक पार्ट मान के चलो, जो कॉलिज ने private companies से type कर रखा है, उसके नदर आपका SBA ही आजाएगा, SDFC आजाएगा, JP Morgan आजाएगा, XS Bank है, Kotec Mahindra, Yes Bank, City Bank, देख रहे हैं, तो यह पता है क्या है, अगर आप जहां से देखो तो these are the companies which are related to financial sector, तो यह कोर्स मान के च करतों, आप कहीं से भी MBA करें, मैं नहीं कहता है कि आप यहां से MBA करें, वहां से MBA करें, कुछ चीजों को ध्यान रखना, सबसे पहली चीज, उस college से बोलना मेरे को placement आज चाहिए, मेरे जेब में पैसा नहीं है, मेरे को पैसा parents ने बोल दिया, आप कमा और खुद बरो, तो sir म मेरे को internship या placement दिलाओ, 10-15,000 मेरे को दिलवा दो, जिससे की मेरी गाड़ी चलती रहे, मतलब मेरी pocket money मैं खुद निकालूगा, मेरी fees मैं खुद भरूगा, पहली condition है, दूसरा, fee structure 2,00,000 से उपर नहीं जाना थी, पैसे तो 10,000,000 के अंदर-ंदर हो जाएगा, पढ़ी additional अगर और तीसरा, सबसे important concept है, कि आप college से पहले ही ये clear कर ले, कि मेरे को placement चाहिए, और placement मेरे को on the spot चाहिए, आप समझे में क्या बढ़ो, ऐसा नहीं है कि आप wait कर रहे हो, placement होगा, और ये कौन guarantee लेता है, दो साल पूरे हो जाएगा, और placement नहीं बाद तो क्या करेंगा, तो ये छ कोई भी doubt हो, related to MBA, MBA join करने के बाद doubt आएगा, subject wise मैं बैटाओ, MBA में admission लेने के time doubt आएगा, आप ने को call करो, मैं आपको बहुत comfortable, with guarantee, अब guarantee मैं क्यों दे रहा हूँ, अरे भाई, अगर आप लोगो को subject में doubt आता है, मेरे पास आओगे, तो दो साल तो आप मेरे पास ही रहोगे और one month के अंदर आपका placement होने है, आप college को clear बोल दो sir, मेरे पास तो 10,000 पेह बस, ये admission fees ले लो बात खतम, अब आप मेरा internship लगा और पैसे लेते दो, अगर internship नहीं लगेगा, college को पैसा नहीं देना आपको, तो कहीं ना कहीं अपन, वैसे ही safe zone में, दो साल कौन वीट करेगा, आज ही देख लेंगे ना, जो होना है, वो आज ही होगा, तो one month में आपके सामने पूरी picture clear हो जाएगी, तो थोड़ा सा देख लो, अभी तो time है, MBA के admissions चल रहे हैं, तो those are planning for MBA, मेरा number है आपके पास में, आप call करो, whatsapp करो, मैं आपको पूरा और detail में बताऊंगा, कि इसमें क कहां कहां कौन कौन से लूपोल्स है, वो भी अपन डिस्कॉस करेंगे, ओके, best of luck.